कौन है अखिलेश यादव का सार्थी अखिलेश यादव किसके सहारे लड़ेंगे 2022 का चुनाब समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष अखिलेश यादव इस वक्त एक नई रणनीती के साथ 2022 के चुनाव की तयारी कर रहे हैं और जन्ता के साथ में अखिलेश के तमाम राजनितिक विपक्षी दलो को ये जानने की लगातार कोशिश रहती है कि आखिर अखिलेश यादव का सार्थी कौन है आज हम इस राज से पर्दा उठाएंगे और आपको बताएंगे कि अखिलेश यादव का सार्थी कौन है आपने देखा होगा कि 2017 में अखिलेश यादव ने कॉंग्रेस से गटबंदन किया 2019 के चुनाव में PSP से गटबंदन किया उपचुनाव में तमाम छोटे संगठनों से गटबंदन किया मगर अब अखिलेश यादव कहा रहे हैं कि वैं खुद बिना किसी गटबंदन के 2022 के चुनाफ में लड़ना चाहते हैं अखिलेश यादव के करीबियों और समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेताओं की माने तो अखिलेश यादव के सार्थी खुद अखिलेश यादव ही है जि हाँ, जब जहाँ जिस तरीके से ज़रूरत होती है, उस समय उस व्यक्ति को अखिलेश अपना सार्थी बना लेते हैं जो पार्टी के हित में होता है आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के हर एक कार्य करता और नेता को लगता है कि वे अखिलेश यादव के काफी करीबी है यही कारण है कि अखिलेश यादव सीधे अपने कार्यकरता और नेताओं से जुड़े हुए हैं क्योंकि वह अपने कार्यकरताओं और नेताओं को अपना सार्थी मानते हैं और वह कार्यकरता और नेता अखिलेश यादव को अपने अर्जुन के रूप में हर चुनाव में लेकर खड़े हो जाते हैं मगर अप देखने वाली बात ये होगी कि इस बार समाजवादी पार्टी के क्रिश्ण यानि कार्यकरता नेता अखिलेश यादव यानि अपने अर्जुन को राजगत्ती दिला पाते हैं या नहीं और युद जीत पाते हैं या नहीं ये तो समय ही बताएगा फिलाल अर्जुन और किर्शुन दोनों ही युद की सनरजना बनाने में व्यस्त हो चुके हैं